हेलो दोस्तों, welcome to Placify. आज की इस वीडियो में हम नॉर्थ इंडिया के दो बड़े राज्य राजस्थान और उत्तर प्रदेश का कंपैरिजन करने वाले हैं। रंग रंगीला राजस्थान अपनी नायाब खूबसूरती व रजवाड़ी शान के प्रतीक किलों और महलों के कारण सदा ही पर्यटकों के आकर्षण का प्रमुख केंद्र रहा है। राजस्थान का अर्थ है राजाओं की जगह। ये राज्य राजपूत और जट योद्धाओं के लिए जाना जाता है। राजस्थान राज्य की स्थापना तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। वहीं दूसरी तरफ सांस्कृतिक रूप से समृद्ध उत्तर प्रदेश भारत के सबसे महत्वपूर्ण राज्यों में से एक है। यह एक ऐसा राज्य है जो भारत में होने वाली किसी भी बात या किसी भी घटना पर सबसे ज्यादा सुर्खियों में रहता है। उत्तर प्रदेश राज्य की स्थापना चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में हुई थी। आज की इस वीडियो में हम राजस्थान और उत्तर प्रदेश को Area से लेके Poverty rate जैसे पंद्रह से भी ज्यादा फैक्टर्स के आधार पर इन दोनों राज्यों में कंपैरिजन करने वाले हैं। तो हमारा यह वीडियो पूरा देखें और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहे। दोस्तों, अगर जीडीपी की बात करें तो राजस्थान का जीडीपी एक सौ तीस बिलियन डॉलर्स है और जीडीपी के मामले में इंडिया का सातवां सबसे बड़ा राज्य है। राजस्थान का जीडीपी पर कैपिटा अठारह सौ डॉलर्स है। राजस्थान के जीडीपी का मेन सोर्स सैंतालीस परसेंट सर्विसेज, चौवालीस परसेंट एग्रीकल्चर और आठ परसेंट इंडस्ट्री से आता है। वही उत्तर प्रदेश का जीडीपी दो सौ तीस बिलियन डॉलर्स है और जीडीपी के मामले में इंडिया में महाराष्ट्र और तमिलनाडु के बाद तीसरे नंबर पर है। उत्तर प्रदेश का जीडीपी पर कैपिटा आठ सौ तीस डॉलर्स है। उत्तर प्रदेश के जीडीपी का मेन सोर्स सैंतालीस परसेंट सर्विसेज, सत्ताईस परसेंट एग्रीकल्चर और छब्बीस परसेंट इंडस्ट्री से आता है। Area यानी कि क्षेत्रफल की बात करें तो राजस्थान का कुल क्षेत्रफल three lakh forty two thousand two hundred thirty nine square kilometre है और इंडिया का सबसे बड़ा राज्य है। जयपुर राजस्थान की कैपिटल और सबसे बड़ी सिटी है। राजस्थान पाकिस्तान के साथ इंटरनेशनल बॉर्डर, जबकि गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा के साथ नेशनल बॉर्डर शेयर करता है। आपको बता दें, राजस्थान में स्थित थार रेगिस्तान भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है, जो भारत और पाकिस्तान के बीच एक सीमा भी बनता है। यह रेगिस्तान लगभग दो लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है, जिसका नब्बे प्रतिशत हिस्सा राजस्थान में है और बाकी का दस प्रतिशत हिस्सा पाकिस्तान में है। आपको चीन की दीवार के बारे में तो पता ही होगा, लेकिन बहुत कम लोग जानते हैं कि राजस्थान में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी दीवार है, जो कि कुंभलगढ़ किले की एक दीवार है। यह दीवार छत्तीस किलोमीटर लंबी है।
वहीं उत्तर प्रदेश का कुल क्षेत्रफल two lakh forty three thousand two hundred ninety square kilometre है और Area के मामले में राजस्थान मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के बाद इंडिया का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। लखनऊ उत्तर प्रदेश की कैपिटल सिटी है और कानपुर यहाँ का सबसे बड़ा शहर है। उत्तर प्रदेश नेपाल के साथ इंटरनेशनल बॉर्डर, जबकि उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार के साथ नेशनल बॉर्डर शेयर करता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, राजस्थान में कुल मिला के तैंतीस जिले हैं, वहीं उत्तर प्रदेश में कुल मिला के पचहत्तर जिले हैं। जनसंख्या की बात करें तो राजस्थान में कुल मिला के सात पॉइंट छह करोड़ लोग रहते हैं और जनसंख्या के मामले में भारत का सातवां सबसे बड़ा राज्य है। वहीं उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या बाईस करोड़ के आसपास है और जनसंख्या के मामले में भारत का सबसे बड़ा राज्य है। चलिए दोस्तों, अब कुछ खाने पीने की बात करते हैं। राजस्थान में आप दाल बाटी चूरमा, लाल मांस, केर संगरी, मावा कचौरी, गट्टे की खिचड़ी, बूंदी रायता, राजस्थानी कढ़ी, प्याज की कचौरी, मिर्ची बड़ा, मेथी बाजरा पूरी, बादाम का हलवा, घेवर, भालूशाही और गुजिया खाने को मिल सकता है। वह उत्तर प्रदेश में आपको लिट्टी चोखा, आलू पूरी, चिकन बिरयानी, गलोटी कबाब, मुर्ग मुसल्लम, तेहरी जो एक प्रकार का वेज पुलाव है, उसके बाद दम आलू, भिंडी का सालन, स्ट्रीट चाट, मथुरा का पेड़ा, आगरे का पेठा, रेवड़ी और मालपुआ खाने को मिल सकता है। दोस्तों, मजहब यानी कि Religion की बात करें तो राजस्थान में अठासी पॉइंट चार नौ परसेंट हिंदू, नौ पॉइंट ज़ीरो सात परसेंट मुस्लिम्स, एक पॉइंट दो सात परसेंट सिख, ज़ीरो पॉइंट नौ एक परसेंट जैन, ज़ीरो पॉइंट एक चार परसेंट क्रिश्चियन और ज़ीरो पॉइंट एक तीन परसेंट बुद्धिस्ट और दूसरे धर्मों का पालन करने वाले लोग रहते हैं। वहीं उत्तर प्रदेश में उन्यासी पॉइंट सात तीन परसेंट हिंदू, उन्नीस पॉइंट दो छह परसेंट मुस्लिम्स, ज़ीरो पॉइंट तीन दो परसेंट सिख, ज़ीरो पॉइंट एक आठ परसेंट क्रिश्चियन, ज़ीरो पॉइंट एक एक परसेंट जैन और ज़ीरो पॉइंट चार ज़ीरो परसेंट बुद्धिस्ट और दूसरे धर्मों का पालन करने वाले लोग यूपी में रहते हैं। अगर टॉप टेन लार्जेस्ट सिटीज की बात करें तो राजस्थान के टॉप टेन लार्जेस्ट सिटीज में जयपुर, जोधपुर, कोटा, बीकानेर, अजमेर, उदयपुर, भीलवाड़ा, अलवर, भरतपुर और श्री गंगानगर जैसे शहर शामिल है। वह यूपी के टॉप टेन लार्जेस्ट सिटीज में कानपुर, लखनऊ, गाजियाबाद, आगरा, वाराणसी, मेरठ, प्रयागराज, बरेली, गोरखपुर और नोएडा शामिल है।
H D I यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की बात करें तो यह दोनों भी राज्य लो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की कैटेगरी में आते हैं। राजस्थान का H D I zero point six two one है, वही उत्तर प्रदेश का H D I zero point five eight three है। Poverty rate यानी कि गरीबी की बात करें तो राजस्थान का poverty rate fourteen point seven one percent है, वही उत्तर प्रदेश का poverty rate twenty five point four three percent है, यानी कि twenty five point four three percent Uttar Pradesh के लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं। Festivals की बात करें तो राजस्थान में दीपावली, होली, गंगौर, तीज, गोगाजी, desert festival, Marwar festival, Makar Sankranti और जन्माष्टमी धूमधाम से मनाई जाती है। वहीं उत्तर प्रदेश में महाकुंभ मेला, दीपावली, रामनवमी, लठमार होली, बुद्ध पूर्णिमा, ईद उल फितर, जन्माष्टमी और महाशिवरात्रि बड़े ही शानदार तरीके से मनाई जाती है। दोस्तों Languages की बात करें तो राजस्थान में हिंदी सबसे ज़्यादा बोली जाती है और हिंदी यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज भी है। हिंदी के अलावा यहाँ पे मारवाड़ी, भिली, पंजाबी और उर्दू भाषा बोलने वाले लोग भी यहाँ पे रहते हैं। यहाँ पे लोग अक्सर हिंदी, मारवाड़ी और मेवाड़ी भाषा में बात करते हैं। वही हिंदी और उर्दू उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल लैंग्वेज है और भोजपुरी हिंदी यहाँ पे सबसे ज़्यादा बोली जाती है। इसके अलावा यहाँ पे ब्रिज भाषा, अवधी और बुंदेली जैसी भाषाओं का भी इस्तेमाल किया जाता है। चलिए दोस्तों अब कुछ घूमने फिरने की बात करते हैं। राजस्थान में आप golden fort of Jaisalmer, the city palace, Mehrangarh fort, Pushkar lake, Hawa Mahal, lake Pichola, Khwaja Garib Nawaz Dargah, Junagadh fort, Mount Abu, Amber fort, Sam sand dunes और उमेद भवन जैसी जगहों पे घूमने जा सकते हो। वही उत्तर प्रदेश में आप the Taj Mahal, the Agra fort, Fatehpur Sikri, Etmad ud Daula का मकबरा, प्रेम मंदिर, ISKCON temple, Kashi Vishwanath temple, Sarnath, Ganga Ghat, Hazratganj market, Buland Darwaza, D L F mall of India और कृष्ण जन्मस्थान टेम्पल जैसी जगहों पे घूमने जा सकते हो। तो दोस्तों आपको कौन सा राज्य अच्छा लगा, राजस्थान या फिर उत्तर प्रदेश? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। क्वेश्चन ऑफ the video में आपके लिए आज का क्वेश्चन है कि राजस्थान राज्य की स्थापना कब हुई थी? अगर आपने यह वीडियो ध्यान से देखा होगा तो आप इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दे पाओगे। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में एक ऐसी ही कंपैरिजन के साथ। हमारी यह वीडियो पूरी देखने के लिए धन्यवाद।